Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ प्रश्न कौशल का एक lesson plan और जो हमारा टॉपिक है नवीकरण ऊर्जा। जैसा कि मैंने अपने पहले के लेसन प्लान्स में भी बताया है कि जब भी हम कोई lesson plan स्टार्ट करते हैं उससे पहले हमें उसके लेफ़्ट साइड में एक निर्धारण मापनी बनानी होती है और ये निर्धारण मापनी हमारे उन टीचर्स के लिए होती है जब हम अपनी क्लास में पढ़ा रहे होते हैं तो वो टीचर्स हमें जज कर रहे होते हैं कि हम कौन से घटक का किस तरीके से उपयोग कर रहे हैं। हम जिस तरीके से उन घटकों का प्रयोग करते हैं टीचर हमें उसी बेसिस पर रेटिंग देते हैं। तो आप देख सकते हैं सबसे पहले हम ऊपर हेडिंग लिखेंगे प्रश्न कौशल, इसके बाद निरीक्षण सूची एवं निर्धारण मापनी। जब हम ये टेबल बनाएँगे तो इसमें तीन मेन कॉलम बनाए जाएँगे। सबसे पहले क्रम संख्या, फिर व्यवहारगत घटक, निर्धारण मापनी और रेटिंग स्केल। अगर हम निर्धारण मापनी की बात करें तो इसमें जीरो से लेकर के सिक्स तक नंबर डाले जाएँगे। जीरो और वन जो है वो बिलो के लिए है कि आपने जिन घटकों का प्रयोग किया वो घटक बहुत निम्न स्तर के थे, उनमें उतनी बात नहीं थी। अगर हम सेकंड और थ्री की बात करें तो ये औसत यानी कि एवरेज कैटेगरी में थे। जो आपके सामने इधर आप घटक देख सकते हैं कि जो भी घटक लिखे हुए हैं ये औसत कैटेगरी में थे, आपने इनका उपयोग करा, एवरेज तौर पे करा। फोर, फाइव एंड सिक्स ये उच्च दर्जे के हैं, मीन्स हाई लेवल के, आपने इन घटकों का प्रयोग करा और बहुत अच्छे से करा। हम घटक घटक देख लेते हैं, पंद्रह घटक हैं। अगर हम सबसे पहले की बात करें तो प्रश्नों की स्पष्टता, तो टीचर को जैसा भी लगेगा आपने किस तरीके से उनका प्रयोग करा है, टीचर उस नंबर के आगे आपको टिक कर देगा। जिसकी हमारी स्किल ही है प्रश्न कौशल। प्रश्न कौशल अगर हमारी स्किल है तो ये बात का ध्यान है कि जब हम बच्चों से प्रश्न करेंगे तो उन बच्चों को वो प्रश्न क्लियर है या नहीं। ऐसा तो नहीं है हमने बच्चों को प्रश्न तो बोल दिया और हमने इतनी जल्दी बोला कि बच्चों को वो चीज़ क्लियर नहीं हुई। अगर ऐसा होता है तो टीचर आपको जीरो वन कैटेगरी में भी डाल सकते हैं और सेकेंड एंड थ्री कैटेगरी में भी डाल सकते हैं। बहुत तो अच्छा होगा तो इट मे बी पॉसिबल कि वो आपको फाइव एंड सिक्स में भी डाल दें। इसके बाद अगर हम दूसरा घटक देखें तो वह है प्रकरण से संबंध। कभी-कभी ऐसा होता है कि जो हम पढ़ाते हैं लेकिन जब पेपर आता है तो उससे रिलेटेड क्वेश्चंस नहीं होते हैं। तो जो आप क्वेश्चनायर तैयार करेंगे उस उसमें आपको ये चीज़ का ध्यान बहुत रखना है कि आपने क्लास में जो भी पढ़ाया विद इन सिक्स मिनट्स जो आप क्वेश्चन बना रहे हैं वो भी उसी से रिलेटेड होने चाहिए। अगर टीचर को लगेगा कि हाँ जो आपने प्रकरण पढ़ाया है और बच्चे इसके जवाब दे पा रहे हैं आपकी क्लास के और बच्चे, तो टीचर आपको उस बेसिस पर इसमें रैंकिंग कर देंगे। इसी तरीके से पंद्रह घटक हैं। जब ये पंद्रह घटक ख़त्म हो जाएँगे इसके बाद एक पर्यवेक्षक टिप्पणी आएगी। पर्यवेक्षक को जैसा भी, पर्यवेक्षक ये वही टीचर है जो आपकी क्लास में बैठ करके आपको जज कर रहे होंगे कि आप कैसा पढ़ा रहे हैं, तो वो एक पर्यवेक्षक आपको टिप्पणी देंगे। इसके बाद इधर पर्यवेक्षक हस्ताक्षर आएँगे।
अगर हम बात करें प्रश्न कौशल पाठ योजना की, जो हमें मेन जो मेन हमें करना है, ये तो हो गया टीचर्स के लिए, जो हमारा काम है स्टूडेंट का, वो ये है टीचर स्टूडेंट हम कहेंगे। तो पहले आपको एक बेसिक डिटेल्स होती हैं, वो फिल करनी होती हैं, जैसे कि दिनांक, आप जिस भी डेट में ये lesson plan पढ़ाएँगे आपको वो डेट यहाँ पर डालनी होगी। कक्षा, क्योंकि हम micro teaching के lesson plan discuss कर रहे हैं तो micro teaching जो होती है वो अपनी ही क्लास के बच्चों में की जाती है, तो कक्षा में हम डाल देंगे समकक्ष। इसके बाद हम कौशल डालेंगे कि हम कौन सा कौशल प्रयोग कर रहे हैं, तो हमारा कौशल है प्रश्न कौशल। विषय हम डालेंगे, कौन सा विषय हम यहाँ पे देख रहे हैं, तो विज्ञान, प्रकरण, नवीकरण ऊर्जा। कौन से विज्ञान का हम कौन सा टॉपिक पढ़ रहे हैं, हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं नवीकरण ऊर्जा। किस चक्र में हमने ये lesson plan पढ़ाया है, आप जिस भी चक्र में पढ़ाएँगे, जैसे मैंने ये फर्स्ट में पढ़ाया था तो मैंने इधर फर्स्ट डाल दिया है। कालांश कितने मिनट का है, सिक्स मिनट्स का। इसके बाद हम विशिष्ट उद्देश्य देंगे, जहाँ पर हम लिखेंगे प्रश्न कौशल के व्यवहारगत घटकों का विकास करना। इसके बाद हम एक उद्देश्य कथन देंगे, उसमें हम लिखेंगे आज हम लोग नवीकरण ऊर्जा के बारे में अध्ययन करेंगे। इसके बाद मेन आता है प्रस्तुतिकरण। ये बेसिक डिटेल्स हो गई। बेसिक डिटेल्स के बाद प्रस्तुतिकरण आएगा। प्रस्तुतिकरण में तीन मेन कॉलम बनाए जाएँगे, एक विषय वस्तु, छात्र अध्यापिका क्रिया और छात्र क्रिया। विषय वस्तु में आपको नवीकरण ऊर्जा के बारे में लिखना होगा। इधर आप आठ से नौ लाइन या फिर दस से बारह लाइन लिख सकते हैं, जितना भी आपको ठीक लगे। और ऐसा भी कर सकते हैं कि अगर आपको लग रहा है कि नहीं मैं कंटेंट तो इतना ही रखना चाहता हूँ, मैं इससे ज़्यादा नहीं, तो आप इधर कंटेंट कम रख दें। लेकिन जब आप क्लास में पढ़ाएँगे तो आप ध्यान रखें कि आप क्लास में थोड़ा ज़्यादा एक्सप्लेन कर सकते हैं और उतना एक्सप्लेन तो आपको करना ही है जितने में से आपके क्वेश्चन निकल रहे हैं। तो विषय वस्तु में आप नवीकरण ऊर्जा के बारे में लिख देंगे। सेकंड जो कॉलम है छात्र अध्यापिका क्रिया, इसमें आप करेंगे जो आपने ये कंटेंट पढ़ाया है इसी कंटेंट से अब आप बच्चों से प्रश्न करेंगे, क्योंकि ये क्या है, प्रश्न कौशल। तो पहला प्रश्न बच्चों से आप करेंगे नवीकरणीय ऊर्जा किन से प्राप्त होती है। तो छात्र क्रिया में क्योंकि आप बच्चों को पढ़ा चुके हैं, आप बच्चों को समझा चुके होंगे, तो आप बच्चे इसका उत्तर देंगे नवीकरणीय ऊर्जा प्राकृतिक स्रोतों से प्राप्त होती है। <clears throat> जैसे कि आप घटक देख सकते हैं, यहाँ पे एक सेवेंथ नंबर का घटक है कि प्रश्न पूछने की गति क्या थी। ऐसा ना हो कि एक प्रश्न पूछा, बच्चों ने उत्तर दिया, आपने उसी के साथ साथ दूसरा वो फिर से क्वेश्चन पूछ लिया। आपको करना क्या है कि बच्चे जब आपने बच्चों से एक क्वेश्चन पूछा, बच्चे अब उसका उत्तर देंगे। अब बच्चों ने तो अपनी टूटी फूटी लैंग्वेज में बताया होगा। मान के चलिए आपने पूछ लिया कि नवीकरणीय ऊर्जा किनसे प्राप्त होती है, तो बच्चे ने बोल दिया कि हमें सूरज से प्राप्त होती है, हमें पानी से प्राप्त होती है। बच्चे ऐसा भी बता सकते हैं, लेकिन अब आप उस आप उसको शुद्ध करके अपनी भाषा में बताएँगे। मतलब कहने का तात्पर्य ये है कि जो भी बच्चों ने आंसर दिया अब आपको उसे रिपीट करना है। तो आप लिखेंगे नवीकरणीय ऊर्जा प्राकृतिक स्रोतों से प्राप्त होती है। एक घटक आप यहाँ पे देख सकते हैं कि विराम और उपयुक्त आवाज़, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
एक क्वेश्चन का जब आपने पूछ लिया, दूसरा बच्चे आंसर दे रहे हैं तो थोड़ा आपको पॉज लेना है। कहने का मतलब ये है कि एक क्वेश्चन क्लियर हो गया कि हाँ अब एक क्वेश्चन हमारा ख़त्म हो गया, तब हम दूसरा क्वेश्चन पूछेंगे। और आपको आवाज़ अपनी इस तरीके से रखनी है कि क्लास के एंड में भी जो बच्चा बैठा है ना, वो भी आपकी आवाज़ सुन पाए, क्योंकि आपका जो फोकस है वो क्लास के सारे बच्चों पे है। ऐसा नहीं है सिर्फ जो आगे बच्चे बैठे हुए हैं आप उनसे पूछ करके बस काम ख़त्म कर देंगे। तो आपको अपनी आवाज़ भी उपयुक्त रखनी है। सेकंड क्वेश्चन आप बच्चों से पूछेंगे, नवीकरण ऊर्जा के भंडार कैसे होते हैं? तो बच्चे इसका उत्तर देंगे, नवीकरण ऊर्जा के भंडार असीमित होते हैं। अब थोड़ा सा आप पॉज लेंगे, इसके बाद आप तीसरा क्वेश्चन पूछेंगे, नवीकरण ऊर्जा को और किन किन नामों से जानते हैं? तो बच्चे इसका जवाब देंगे कि नवीकरण ऊर्जा को हम अक्षय ऊर्जा और renewable energy के नाम से जानते हैं। आखिरी प्रश्न, नवीकरण ऊर्जाओं के नाम बताइए। तो बच्चे जवाब देंगे सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा इत्यादि। इस तरीके से आप छात्र अध्यापिका क्रिया में चार से पाँच प्रश्न रख सकती हैं और ये सारे प्रश्न पूछने के बाद आपका प्रश्न कौशल फिनिश हो जाएगा। Thank you.